दोस्तो बिग बॉस ओडिटी के लाइफ फीड में इस समय अंकल जी ने एक बार फिर से सभी फैंस का दिल जीत लिया जी हां दोस्तो अंकल जी को बिग बॉस ने घर से जाने की विदाई की अनुमती दे दी है और इस दोरान अंकल जी काफी ज़यदे भावुक हो गय थे और इस दोरान जब गारडनेरिया में आये और उनसे पूछा गया कि आप अपना जो इस्टार है वो किसे दिना चाहते हैं और क्यों देना चाहते हैं इस दोरान दोस्तो पहले तो उन्होंने घर के सभी कंटेस्टेंट की तारिफ कर डाली और सभी का दिल जीत लिया और सभी को कहा कि आप अपना बेस्ट दे रहे हो और मैं चाहता हूँ कि और बी बेस्ट दो बाकि सब उपर वाले पर छोड़ दो और रही बात इस्टार की तो इस्टार मैं अभिशेक को देना चाहता हूँ क्योंकि अभिशेक ने मेरी मालिस की थी मेरी आज तक किसी ने भी मालिस नहीं की लेकिन अभिशेक ने मेरी बहुत अच्छी मालिस की इसलिए मैं अपना जो इस्टार है वो अभिशेक को और इस दुरान दोस्तों सभी ने तालियां बजाई और अभिशेक भी काफी खुश होगे और फाइनली दोस्तों अभ अभिशेक को भी दो इस्टार मिल चुके हैं क्योंकि पहला इस्टार उनको मनिश रानी के पिता ने दिया था और दूसरा इस्टार अब उनी के दोस्त एल्विस के पिता ने उनको दे दिया और अब वो पूजा बट को कड़ी टक कर दे रहे हैं क्योंकि पूजा बट के पास भी इस समय दो इस्टार है और फुकरा इंसान के पास भी दो इस्टार हो चुके हैं फिलाल दोस्तों आपको क्या लगता है अब बेबी कावा के पापा जो आएंगे वो अपना इस्टार किसे दे सकते हैं पूजाबट को या फिर फुकरा इंसान को आप अपनी राई कॉमेंट में जरूर बताएं वहीं दोस्तों अंकल जी ने जो इस्टार फुकरा इंसान को दिया है फैंस उस चीज से काफी ज़्यादा खुश है फिलाल को या ऐसा लगा आपको या सीन हमें कोमेंट का कैपनी राई जरूर बताएं लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमार साथ बने रही है ताकि बिग बॉस की ऐसी ही मज़िदार खबरे आप तक पहुंचे सब से पहले